हेलो नमस्कार किषान साथियो मेरा नाम दलबीर है और मेरे इस YouTube चैनल में आपका स्वागत है मेरे इस YouTube चैनल का नाम इंडियन टेक्निकल फार्मिंग है और आज मैं आपके लिए एक ख्यत्य से जूड़ी नई वीडियो लेकर आया हूं इस वीडियो में आज मैं आपको बता प्रापता हूं कि गवार की खेती किस तरिके से गरे जिससे में ज़्यादा से ज़्यादा इंकम प्रापत हो गवार की खेती के लिए उप्यू कुछ में कौन सा है गवार की खेती के लिए फसल चका पनाना क्यों जुरूर है गवार की खेती के लिए कौन सा बीजगा कु stirring के लिएक की जाती है गौर के खेतीं के लिए जल्ब परबंदन का होनाibly सुभ जोररी है और इसमें किट परबंदन और रोक परबंदन भी बहुत जोररी है इसकी इक आ परबुब दो जिसे कि में एक अच्छी इंकम परख तो इस वीडियो ख़ीर है नंत तक जरूर देखे उनुट रिए। वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रही, चलो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं, अर्थ सुसक इलागों में होती है, यह गरम ओसम की फसल है, जिसे बाज़रे के साथ मिला कर बोया जा सकता है, इसे अरी सब्जी के रूम में भी इस्तेमाल किया जाता है, कुछ ज सिस्व में की जाती है, महराष्टर में लगबग 9 एक्टेश्चेतर में इसकी खेति की जा रही है, कर्शी विवा के अधिकारियों ने बताया कि पस्वों को गुवार खिलाने से उनमें ताकत आती है, तो दारुपस्वों की दूद देने की समता में वर्दी होती है, हेलो, नमस्कार, मेरे इस यूटूब चैनल में स्वागत है, मेरे इस यूटूब चैनल का नाम इंडियन टेक्निकल फार्मिंग है, आज मैं आपको सुपरशीड 88 वराइटी की कुछ विशेस्ताओं के बारे में बताता हूँ, सुपरशीड 88 वराइटी की पैदावार सबस से ज़्यादा की जाती है, इस वराइटी की बहुत ज़्यादा बर्दस्ट डिमांड होती है, एक एंकड के लिए दो से तीन kgb प्रियापत रहता है, इसकी बिजाई मद्यों की मिट्टी में की जा सकती है, इसकी बिजाई लगबक सभी परकार की मिट्टी में की जा सकती है अगर मिट्टी अलकी है तो आप 3 kgb परेंकर विजाई कर सकते हो अगर आप सिसित शेतरों में इसकी विजाई करती है तो एक पानी प्रयापत रचता है अगर मेरी ये वीडियो आपको पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक, शेयर वा इंडियन टेक्निकल फार्मी को सब्सक्राइब करें दिन्यावाद गवार की खेति करते समय हमें कुछ साथ दानिया रखने रचिए नंबर एक गवार की खेति के लिए उप्यूकत समय हमें नंबर दो खेत का चुनाओ नंबर तीन मिट्टी की जांच नंबर च्यार पानी की जांच नंबर पांच गवार की खेति के लिए भूमी नंबर च्यार गवार की खेति के लिए जलवाई हूँ S. खेट की त्यारी V8 फचल पतति या फचल चकर 9- का जुनाओ, विज की उनथ किसमे, विज पाल उपचार, विज की मातरा 10- विज़्याई या फचल गी बुवाई 11- फचल की बुवाई, तथा ऐसी से छेतरों में 12- हर पतुवार की रोगताम नम्बर तेरह के बाद निराई आगुड़ाई नम्बर चबदा तीस दिन बाद सिचाई नम्बर पंदा, जलका परबंदन नम्बर सोड़ा, केट वर रोगा परबंदन नम्बर सोड़ा, इनसेक्टिस, साइड वर टोनिक का स्प्रे मरस्ता कटाई फिर कडाई फिर पंडारन ये मुक्के सावदानी है जो में गवार की फचल में रखनी चाहिए गवार की खेती के लिए उप्यूकत समय गवार की खेती खरीब और गर्मी के मौसम में की जाती है कालिन फचल की बुआई के लिए मई मेंने का पर्तम खोड़ा उप्यूकत समय है जाई आप नेरी पानी से भी कर सकते हैं देरी से बुआई करने पर पैदावार पर प्रतिकल प्रुबाव पड़ता है वर्षा रितुक की फचल की बुआई के लिए जून वाज जुलाई उप्यूकत समय है वर्षा दारी छेतरों में जुलाई मा में वर्षा आगमन के समय ही गवार की बुआई कर देने चाहिए बजार में बाजरा की बहुत सी वराइटियां प्लुब्द होती है मई महिने में हम अगेत्ती वराइटि वाजून जुलाई में हम पचेत्ती वराइटि या फिर हम समय के उनुशार ही वराइटि का चुनाव करते हैं खेत का चुनाव इसके बाद हम बाजरा की बिजाई के लिए हम खेत का चुनाव करते हैं अगर पहले उस खेत में सर्सों की विजाई की थी तो सर्सों के फनों को रोटावेटर की साथा से एक दो बार अच्छी तरह से जुताई कर दे ताकि सर्सों के फनों खेत में अच्छी तरह से मिट्टी में मिल जाई फिर आप हैरो की साथा से दो तिन बार अच्छी तरह से ज जुताई कर दे फिर आप हैरो की साहता से उसकी एक दो बार अच्छी तरह से जुताई कर दे या फिर आप कल्टिवेटर की साहता से एक गहरी जुताई कर दे अगर खेत नहरी है तो खेत को लेजर लेवलोर की साहता से संतल कर दे ताकि खेत की सिचाई अच्छी तरह कैसी हो कि मिट्टिकी जांच सबसे पहले अपने खेद की मिट्टिकी जा जाता है कि कि पस्कति की कमी है वो खेट की मिट्टी किन गिन फसलों के लिए उपयूकत है और इस मिट्टी में कौन-कौन सी फसले उगाई जा सकती है जैसे केहूँ, चन्ना, अरहर, सर्सू, राया, बर्सीन, गन्ना, अलू, मक्ह, बाजरा, कपास, मिट्टी की जाँ से हमें यह पता चल जाता कि इस मिट्टी का pH मान कितना है और इसमें कौन-कौन सी फसले उगाई जा सकती है पाने की जांच अगर आप फसल की विजाई के लिए नेरी पानी का इस्तेमाल करते हैं तो यह सभी प्रकार की फसलों के लिए अच्छा है और इसमें बीज का अंकूर्ण सो 30 हो जाता है अगर आप टीवल के पानी से फसलों की विजाई करते हैं तो आप सबसे पहले टीवल के पानी की जांच करवा लिए अगर टीवल का पानी पीने में मिठा है तो इसमें पानी का पीपियम ज्यादा हो सकता है और बीज अंकूर्ण के समय यह एक समस्या बन जाता है अगर पानी का पीपीए में 706 है लिए अच्छा है और इसमें बीजगांकूर्ण 100% हो जता है अ工作 पाने पीपीए में 49 याज़ी के में तरिक्के से नहीं हो पता है क्रांट इसलिए पाने लिए एक प्रगा長 करवाना बहुत खेत की त्यारी हुए गुबर की खाथ, अगर आप खेत में गुबर की खाथ का इस्तेमाल करते हैं तो आट से दस टॉली एक अंकट के लिए प्रयापत रहती है, गुबर की खाथ जमिन में अच्छी तरह भी खायकर जमिन को सुमतल कर देना चाहिए गुबर की खेते के लिए बुमी, गुबर की खेते के लिए उंचित जल निकास सबादी दूमट वा बलूई दूमट मिट्टी से रोत्म रहती है, यह फसल सिंचित वा ऐसंचित दोंचेतरों में सफलता पर उगाई जा सकती है, अलकिसारी है वा लबनी बुमी जिसका साड़े साथ से साड़े आठ तक हो, वहीं पर गुबर की खेते असानी से की जा सकती है, गुबर के लिए एक जुताई मिल्टी पलटने वाले हल यह अड़े से कहरों से क्रोश जुलाइ जुताई कर पाटा लगा देना चाहिए, इसके उपरांत एक कर्टिविटर से जुता पत्वार कम पनपते हैं, गुबर फसल के लिए जलवायू, गुबर एक सुका सहन करने वाली गरम जलवायू की फसल है, यह उन्च शेतरों में असानी से उगया जा सकती है, जहां पर ओशित गुबर साथ 30 से 40 सेंटीमेटर तक होती हो, विजों के अंकून वा जड़ों के यह 25 से 300 सेंटीमेटर के निचे ताब मान उप्यूकत होता है, गुबर एक परकास से विदन से फसल है, अता इस फसल में फूल वया फलियों का निवान के वर्क खरीब के मौसम में ही होता है, अता दिक बारिस बरसांत वा ठंड को यह सैन नहीं कर पाती है, जिन छेतरों में नहीं ते गर्मी पड़ती है, पंतुश चाय की सुविद्धा उपलब्ध है, वहाँ पर गुवार की खेती से बरपूर पैदावार दी जा सकती है, सुसक और अज सुसक दोनों दसाओं में इसकी खेती असानी से की जा सकती है, गुवार एक उसन कटे बंदिया फसल है, जो सकती है, जो अच्छी जल, निकास वाली मध्यम से भारी मिट्टी में फसल अच्छी तरह से बढ़ती है, यदि या फसल चकर को क्रोब रोटेशन के नाम से भी जाना जाता है, किसी निस्चित भूमि में निस्चित समावारी फेशलों को लगातार आदल बदल कर वोना ही फष्ल चक्र कराता है फष्ल चक्र का मुद्ध कर दिशिया है किसी भी तरह के परोधय के लिए भूमे में मुज準 पोच्थतों के फिलपियों शैब नाया रखना होता है लगता फष्ल चक्र अपनाने से बहु बॉमे क्स Games को फश्ल में आने वाली की तरह की जबकि एक ही फसल को लगाता रुगानी से किसान भायों को फसल की कम उपज मिलती है एक ही फसल को खेत में लगाता लगाने से मिट्टि में बीजणित और मरदा जड़ भी बढ़ जाती है जिसके करण बूमी में विशे ल्ला गूण आ जाते हैं बूमी के अंदर विशे ले कदातों कीॶ को सिंत्मादार विए कि और तरवी के हुआ रहते हैं प। सिंटातों के सांव्री इनदेब्मिय प्राप्त के से रहे जाते हैं। धशेरी कि एक भाभाकर में भए गजस्थी तरह को सांजी आंति अफ्री, करते हैं रोक भी काफी कम देखने को मिलती है चिसकी वज़ाई से किसान और रसनेक दौयाँ पर जाइन वारा करची भी कम हो जाता है फसल चक्कर के दौरान भली वाली फसलों की बहूने फर खेत में नायडरोजन पूरति बनी रहती है, फस्लचक्र अपनाने से खेट में कमी देखने को मिलती है, क्योंकि फस्लचक्र के दौरान अधिक गुड़ाये वाले फ़स्लों को भूने पर ख़ेट में खरफतवर नश्थ हो जाते हैं, अधिक पुसंद तब तो गरण करने वाली फसलों की खेत के बाद खेत को एक वार खाली छोड़ देना चीए किसी भी विशेश रोग के लगने पर उस फसल को लगातार खेत में नहीं उगाना चीए जिन फसलों की जड़े अधिक गराई में जाते हैं उन फसलों की बाद जिन फसलों की जड़े कम गराई में जाते हैं उन्हें उगाना चीए और आज फसलों की उगाने के बाद दो से तिन साल में एक बार धनलनी फसल को जुरूर उगाना चीए देख गुडाई वाले फशलों के बाद कम ग्डाई की जूड़त वाले फशलों को उगाना चीए इस फरकार हमें फशल कर अपनाना चीए अज्जी 563, 220 अरे फिलियों तो उनत किस्में IC 1383, M83, PUSA मौसमी अरे चारे के लिए उनत किस्में ये मुख्यत अरे चारे के लिए उप्योग की जाती है बुंदेल गवार 3, गवार करांती, बुंदेल गवार 2, गवार 80, बुंदेल गवार 1 अगर आप पैदावार के लिए उप्योग करते हो तो दाने वाले उनत किस्मों का ही चुनाव करना चाहिए अगर आप अरे चारे के लिए उप्योग करते हो तो अरे चारे वाले उनत किस्मों का उप्योग करना चाहिए अगर आप फल्लियों के लिए उप्योग करते हो तो अरिफलियों वाली उन्हत किस मुखा चुनाओ करना चाहिए गुआर के बीजों की मातरा वह है बीज उप्षार यदि आप गुआर की फजल दानो और अरिफलियों के लिए करना चाहते हैं तो एक एंकड के लिए दाने की फसल के लिए 5-6 kg बीज प्रियापत रहता है और अरिखाद फसल में 15-16 kg परतियंकड बीज की जूरत होती है इसके इलावा आप अरेचारे के लिए फसल का उपयोग करना चाहते है तो 16-17 kg बीज परतियंकड की जूरत होती है इन विजोको खे या फंगस जैसे रोग ना लगे पुद्वय में जड़ों के दिक मातरा में गांट फायदा करने के लिए जवानु रोद्दक राइजोबियम उरुक से उपचारित कर लेना चाहिए एक एक एक्टर के खेट में 200 ग्राम की मातरा वारी दो पैकट बार जवानु रोद्दक क हम उपचारित करते हैं फंगरिसाइड को उपचार करने का मैं अनुदैसे है फंगस की बिमारियों की रोग था म के लिए किया जाता है और इंसेक्टिसाइड दॉआ सायुंं कि से अप्चारित करने का मुख्य अद्這邊 क्लिए के लिए किया जाता है और आज ज्योगियाक टु छित में जिवानओं की संक्या बढ़ाने के लिए किया जाता हैं जिससे खेत में जिवाणओं के संक्या बढ़ जाई जिसे के एक अच्छी पु Dual फ़ॉर्प्ट हो घ गौर दलानी फसल होने के का नाइट्रोजन की कुछा परती वातावरन की नाइट्रोजन को जोडों में उपसित पांटोर एक्तरत की लिए जाती है। लेकिन फसल की पावरेंबी का वस्ता में पौशक तक्तो की फुर्ती के लिए 20 किलो नाइट्रोजन वाज 40 किलो फास्पोर्स परती एक्टेर प्रयापत रहता है। पूरो नाइट्रोजन वे फास्पोर्स की मातरा बौई के समय खेत में डाल देनी चीए। इसके तरित गवार की विजाई को बौई से पहले राईजुबियम कल्चर की 600 ग्राम मातरा को एक लेटर पानी वबर डाईसो ग्राम गुड के गोल में 15 किलो ग्राम भी उचको पचारित कर छाया में सुका कर बोना लाब दयाक रहता है। खेत की तेहरी के समय पांच टन गुबर या कंपोस्ट कार्ड या दो तिन वर्ष में एक बार अवस्य प्रियोग से पहले मिट्टी की जांस करवा लेने चाहिए। गुड की बुधाय की विद्धी अधिक पायदवार के लिए गुड की बुधाय की पंग्तियों में करें। अगर आपने नेरी चत्र में विजाई की है तो आप इसकी मेड मना दे फिर आप इसमें खर्पतवा नेंतर के लिए पेंडा में लिथियां 30% EC का 50-500 mm को डाइसोलेटर पानी में मिला कर इसका छिटकाओ कर दे जिसे की केद में खर्पतवार नहीं होगे खर्पतवार नियांतर गवार की फसलों को खर्पतवारों से पूर्ण तया मुक्त रखना चीए समयने फसल भवाई के 15-20 दिन बाद की तरह के खर्पतवार निकल जाते है जिसमें जंगली जूट जंगली चरी वद दूब गास परूँक है खर्पतवारों के नियंतर ने फसलों की बवाई के दो दिन पर चाथ पैंडा में लिध्यान 30% इसी का भी छिटकाओ कर सकते हैं बिज्जाई के 30 दिन बाद खेत में खर्पतवार उग जाते हैं जिस खर्पतवार उगने के बाद हमें उसकी निराई या गुडाई आथ से ही कर देनी चाहिए निराय गुडाय करने के बाद अगर खेत की सिचाई करनी है तो 30 दिन बाद हम खेत की सिचाई कर सकते हैं जल परबंदन अगर खेत में पानी का बराव ज़्यादा हो सकता है तो हमें उसके जल निकासी का परबंदन करना चीए क्योंकि गुआर की फचलों में ज़्यादा पानी की जूट नहीं होती है गवार की फसल में कीट वरोग प्रवंदन दिमक फसल के पोदों की जोड़ो को खाकर ये नुक्सान पुचाती है बॉआई से पहले अंतिम जुताई के समय खेत में किलून पोस एक पॉइंट पांच पती सतिया कलोरिफाइस पाउडर बीश से 25 किलो परती एक्टेर की दर से भूमी में मिलानी चाहिए बॉने के समय बीश को कलोरिफाइर इस केट ना सकी दो मिली लेटर मातरा से पती किलोग्राम बीश की दर से भूमना चाहिए नमबर दो कातरा इस कीट की लट पारंबे का वस्ता में फसल के पोदों को खाकर नुक्सान पुचाती है इसके नियंतरन के लिए खेत के आज पास पाई रहनी चाहिए तथा खेत में प्रकॉप होने पर मिथाईल पैराथियोन या क्यूनोल फास एक पाइंट पास पते से चून की 20 से 25 किलोग्राम आतरा पत्ती अकड़ की दर से बुरुकनी चाहिए मोहिला या किट पोदक के कमल बागो का रशुक्स पर फसलों को आनी पुचाते है इसके नियंतरन हत्तु मोनो कोड़ोट फास आदा लिटर अतरा को 500 लिटर पानी के गोल में मिला कर चुटकाओ कर देना चाहिए इन किटों के नियंतरन के लिए ट्राइजोफोस या मेला थ्यान की एक लिटर मातर रखो पानी में गोल बना कर परत्ती एक्टर की दर से छुटकाओ करना चाहिए वेक्ट्रियर बलाइट या गवार की बहुता निकर बिमारी है इस बिमारी के उपर गोल अकार के दब्बे बनते है इस बिमारी के नियंतरन है तो रोग रोधी किसमों का उगाना चाहिए बीज को 2 ग्राम से ट्रेप्टो सैक्लिन से परती किलो बीज की दर से उपचारीत क कर बोना चीए छाचिया इस रोग के कांड पोद्य के उपर स्पेद रंग के पाउडर का आवरन बन जाता है इस रोग के नियंतरन है तो 25 किलो ग्राम गंदक जोनी या एक लेटर के रहत थेन को पचास चो लेटर पानी में गोल बनाकर पत्ती एक्टर की दर से बुरकाव क संक्या में जबर्दस्त वद्दी करने के लिए हमें पलानोफिक्स वाकल्टार जैसे टोनिक का इस्तेमाल करना चीए इसका उप्यों करने से फूलों की संक्या में जबर्दस्त वद्दी होती है फलियों की संक्या ज़्यादा से ज़्यादा बनती है फूल जड़ते नहीं ह है 15-20 दिनों के अंतराल में हमें 2-3 स्प्रेक करने चाहिए चिपपवाय रहतेला की रोक थाम के लिए हम मौनो क्रोटोफास या इंडिकलोराइड या टाटा का असाटाप जैसी दौई यहों का चटकाव करना चाहिए अन्य केटवाय रोक रोक के रोक सामके लिए आप अपनी दोक्तर से भी संपरक कर सकते हैं इसके बाद जैसे ही पैदावार फसल की कटाई शुरू हो इसके बाद हमें कटाई कर लेने चाहिए इसके बाद हम इसकी दूब में शुपा लेना चाहिए इसके बाद हमें इसकी कटाई कर लेने चाहिए कटाई करने के बाद हमें इस पसल का बंडान कर देना चाहिए अगर आपको यह मेरी वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को ज्यादा से ज्य रेंग्दिन तेकनीकल फर्मुट स्क्राइब । ики